नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। बीजेपी का एक पुराना इतिहास है, वो जिस भी दल जिस भी पार्टी के साथ रही, चाहे वो पार्टी क्षेत्रीय पार्टी हो, चाहे वो पार्टी राष्ट्रीय पार्टी हो, जिसके साथ भी बीजेपी रही उस पार्टी का दो फार हो जाना, उस पार्टी का टूट जाना, ये आपने देखा। एक लंबी लिस्ट है, उसकी चर्चा आगे करेंगे। कौन-कौन सी ऐसी पार्टी है जिसे बीजेपी ने तोड़ दिया। इस वक्त निशाने पे कौन थे? टीडीपी तो बच गई, टीडीपी तो निकल गई, लेकिन फंस गए नीतीश बाबू। नीतीश बाबू के ललन सिंह सांसद ने चीख चीख कर चिल्लाया। उस चिल्लाने का असर पटना में क्या हुआ, पटना में क्या कुछ देखने को मिला कि नीतीश बाबू टेंशन में आ गए। नीतीश के तमाम muslim विधायक या muslim मंत्री या चेयरमैन, चाहे वो चेयरमैन मदरसा बोर्ड के हो, चाहे वो चेयरमैन waqfboard के हो, तमाम लोग जो है वो Nitish kumar के खिलाफ उतर गए, तमाम लोग प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ उतर गए। कुल मिलाकर JDU के अंदर दो फाड़ की स्थिति हो गई। सब लोगों ने साफ-साफ आलोचना प्रधानमंत्री मोदी की, आलोचना बीजेपी की, आलोचना NDA की की, जबकि NDA के साथ वो लोग खुद है, लेकिन फिर भी आलोचना कर रहे हैं। इस दो फाड़ को देखते हुए Nitish kumar ने पहले तो समर्थन कर दिया बिल का। ललन सिंह ने चीखा चिल्लाया, कहा कि मलाईदार बिल है, बहुत अच्छा है, मुसलमानों को फायदा होगा। 44 संशोधन के waqfboard की बिल की बात कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? अपने पार्टी में दो फार होता देख Nitish kumar ने क्या किया? Nitish kumar ने आनन फानन में बैठक बुलाई। वो बैठक क्या थी? वो बैठक थी JDU को बचाने की बैठक। वो बैठक पे Nitish kumar के तमाम जो muslim नेता थे, चाहे वो नेता पार्टी के नेता हो, चाहे वो नेता एमएलसीज हो, विधायक हो, पूर्व सांसद हो, सबने इकट्ठे हुए और Nitish kumar उनसे मुलाकात किए, मीटिंग किए। जमा खान ने क्या कहा निकल करके, मंत्री है Nitish kumar के कैबिनेट के, गुलाम गौस ने क्या कहा, गुलाम रसूल बलियावी ने क्या कहा, क्या सांसद क्या मंत्री, सब लोग Nitish kumar के खिलाफ आ गए और Nitish kumar की भी दबी जुबान आलोचना कर रहे हैं, Nitish kumar को संज्ञान लेने की बात कर रहे हैं। इस दो फार में क्या कुछ बयान आ रहा है निकल करके, एक बार हम चाहेंगे कि आप जो है गुलाम रसूल बलियावी, पूर्व सांसद है JDU के, नीतीश के बहुत खास है, बहुत करीबी है, यही कारण है कि देखिए कितना खुल करके जो है बात कर रहे हैं। वीडियोस देखिए 2 मिनट।
देश का वो कौन सा बड़ा शहर है जहां वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है और उस पर गवर्नमेंट का कब्जा नहीं है, उसको वापस कर दीजिए, इसका बिल ले आइए, तो ये देश हित में भी होगा, जनहित में भी होगा। चवन्नी देना नहीं और सिक्का का हंगामा कि हमने muslim अकलियतों को ये दे दिया वो दे दिया, इसकी भी जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं, मैं यहाँ, मैं यहाँ एक बात और पूछूं, क्या जितने हमारे मठ हैं, आंगनबाड़ी है, मठ और आंगनबाड़ी में भी ये संशोधन लाएंगे तो बुलावें पूरे देश भर के हमारे मठाधीशों को। वन कंट्री वन नेशन, तो उसमें क्लियर करें कि जो वक्फ बोर्ड में हो रहा है वही मठ और मठ की ज़मीनों पर भी होगा।
ये तो एक पूर्व सांसद हो गए, सिर्फ यही नहीं और भी एक लंबी लिस्ट है जिन्होंने विरोध किया, सबका बारी बारी बयान बताएंगे। और उस मीटिंग में Nitish kumar ने क्या कहा, Nitish kumar किस तरीके से JDU के बचाने की वो मीटिंग कर रहे हैं, और उस मीटिंग में Nitish kumar ने जो कहा है उससे ये साफ हो जाएगा कि क्या Nitish kumar अंदर खाने जो है वो NDA को छोड़ने की मीटिंग कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं क्या? क्योंकि Nitish kumar के पास महागठबंधन यानी इंडिया गठबंधन, जिसे bihar में महागठबंधन कहते हैं, महागठबंधन की तरफ से ऑफर भी आ गया कि आइए सरकार बना लीजिए। और Nitish kumar जहां भी रहे, जिधर भी रहे, अपनी मनमानी किए, लेकिन इस बार Nitish kumar मुसीबत में है, Nitish kumar फंस गए हैं। Nitish kumar जो है वो क्या कुछ कहें अपने मंत्रियों से मिल करके, क्या आश्वासन मुसलमानों को दिए, अपने मंत्रियों को दिए, जिस आश्वासन के बाद सब लोग वापस आए। पहले तो बयान देख लीजिए मंत्री का क्या है। भाजपा नेता कभी-कभी कुछ बोल देते हैं जिससे नुकसान हो जाता है, ये जमा खान कह रहे हैं। अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान ने कहा, भाजपा नेता कभी-कभी कुछ ऐसा बोल देते हैं जिससे नुकसान हो जाता है, उनकी बातों से मुसलमान भावनाओं में बह जाते हैं, इसे लालू प्रसाद को बढ़ावा मिल जाता है, जबकि उन्होंने खुद मुसलमानों को सिर्फ ठगने का काम किया। हालांकि मंत्री ने यह भी कहा कि सब कुछ ठीक हो गया। वे सोमवार को मीडिया से मुखातिब थे, बोले केंद्र सरकार सबके लिए काम कर रही है, मुख्यमंत्री Nitish kumar भी धर्मनिरपेक्ष छवि है, पच्चीस परसेंट मुसलमान JDU को वोट करता है। तो अखबार में तो यही लिखेंगे, यही बोलेंगे, लेकिन ये भी कह रहे हैं कि पच्चीस परसेंट मुसलमान वोट करता, चिंता भी है। अब ये जमा खान निकल करके आकर के क्या आप कहें वो बताएंगे। उससे पहले देखिए गुलाम गौस क्या करें। प्रधानमंत्री मोदी से आग्रह, पहले muslim जमात से राय लीजिए फिर संसद में पेश कीजिए। तो ये गुलाम गौस कह रहे हैं। अब आ जाइए आप कि Nitish kumar ने है वो क्या कहा है, उन्होंने मीटिंग में क्या कहा देखिए एक बार। पटना में JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष और bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने muslim नेताओं संग बैठक की। इस दौरान अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान और bihar सुन्नी वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष इरशादुल्लाह ने bihar के शिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष इरशाद अली आजाद ने अपनी चिंता जाहिर की। जमा खान ने नीतीश से आग्रह किया कि संशोधन बिल में कौन-कौन से नए प्रावधान किए जा रहे हैं उसे गंभीरता से देखा जाए। तो ये मीटिंग में muslim नेताओं ने वो कहा। अब नीतीश ने क्या कहा, नीतीश किस तरीके से कोई रिस्क लेना नहीं चाह रहे, bihar में आने वाले समय में चुनाव है और muslim मतदाता नीतीश को भी वोट करते हैं। दूसरी तरफ से विपक्ष tejashwiyadav rjd, Misa Bharti ने क्या मांग कर दी, सांसद हैं rjd की, उन्होंने Nitish kumar का इस्तीफा मांग दिया कि Nitish kumar इस्तीफा दे दे, Nitish kumar की चल नहीं रही है, Nitish kumar कुछ कर नहीं पा रहे हैं तो इस्तीफा दे दे। अब देखिए Nitish kumar क्या कह रहे हैं, जरा वो देख लीजिए। मोहम्मद इरशादुल्लाह ने कहा है कि बिल की कॉपी हम लोगों को मिली, इसके बाद हम लोग सीएम के पास गए थे। सीएम ने कहा किसी भी तरह की परेशानी अकलियतों पर आएगी तो वो मेरी परेशानी होगी। सीएम ने कहा कि इस बिल के बारे में मुझे पता नहीं है, इस बिल को मैं देखूंगा, वह delhi से पार्टी से वरीय नेता आएंगे तो इनसे भी बातचीत करेंगे और किसी भी कीमत पर muslim समाज का अहित नहीं होने दूंगा। ये Nitish kumar का बयान है। Nitish kumar कह रहे हैं, पहले तो Nitish kumar ने समर्थन कर दिया, फिर कह रहे हैं कि muslim समाज का अहित नहीं होने दूंगा, वरीय नेता आएंगे delhi से तो देखेंगे, बातचीत करेंगे।
और Nitish kumar ये मीटिंग करते हैं और कहा जाता है कि बीजेपी में दो फाड़ को देखते हुए Nitish kumar भी परेशान है। और बीजेपी का एक लंबा इतिहास हमने आपको कहा था कि बीजेपी जिस जिस के साथ रहती है, बीजेपी राष्ट्रीय पार्टी है, उसकी भूख ज्यादा है। क्षेत्र में वो गठबंधन करके चुनाव जीत जाती है कई जगह, लेकिन उसकी भूख ज्यादा है, वो सब पार्टियों को मिटाना तो चाहती ही है अंदर खाने। तो देखिए वो कौन-कौन सी वो पार्टी है, वो लिस्ट एक बार देख लीजिए आप, जिसे बीजेपी ने खत्म कर चुकी है बीजेपी। देखिए SS, NCP, BJD, YCP, JDS, BRS, AIADMK, Akali, PDP, GJM और आरएलपी, ये वो पार्टियां हैं जो बीजेपी का शिकार हो चुकी है। अब ये डर जो है Nitish kumar को भी सता रहा है, क्योंकि आने वाले समय में bihar में चुनाव है और इस चुनाव में Nitish kumar की राजनीतिक दिशा और दशा तय हो जाएगी कि Nitish kumar मुख्यमंत्री रहते हैं या नहीं रहते हैं। लगातार 2005 से वही मुख्यमंत्री रहे हैं, इतने लंबे समय से मुख्यमंत्री रहे, लेकिन केंद्र से तालमेल जो अच्छा नहीं बन रहा है और केंद्र जो है हमेशा इस तरह की चीज जो है फरमान लेकर चले आती है जिससे इनके सहयोगी दल बिदक जाते हैं, इनको परेशानी हो जाती है। चाहे वो फरमान नज़ूल बिल का हो, चाहे वो फरमान नेम प्लेट लगाने का हो, उस वक्त भी नीतीश ने विरोध कर दिया। लेकिन एक गलती यहाँ पे नीतीश कर बैठे, वो है wakfboard bill को लेकर के। अब ये गलती Nitish kumar से हो गई है। अब Nitish kumar इसकी भरपाई कैसे करेंगे? क्या Nitish kumar को NDA छोड़ना पड़ेगा? एकमात्र विकल्प यही लग रहा है कि Nitish kumar को NDA छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले समय में चुनाव है। muslim मतदाता का आक्रोश bihar में दिख रहा है, लोग Nitish kumar के खिलाफ टिप्पणी कर रहे हैं, क्योंकि ललन सिंह जिस दहाड़ में भाषण दिए, संसद में जिस दहाड़ में इस बिल का समर्थन किए, Nitish kumar की छवि इससे खराब हुई है। और तमाम जो JDU के विधायक सांसद की हम बात कर रहे हैं वो Nitish kumar के खिलाफ आ गए। और Nitish kumar इस, इस उम्र में आकर के अपनी छवि को खराब तो नहीं करेंगे, अपनी राजनीतिक भविष्य के को जो है धूमिल तो नहीं करेंगे, क्योंकि Nitish kumar की छवि मुसलमानों के हर त्यौहार में जाना, चाहे वो ईद हो चाहे वो रमज़ान हो, टोपी लगा के मुसलमान के पास पहुंच जाते हैं Nitish kumar. वो Nitish kumar अपनी छवि खराब तो नहीं करेंगे। तो Nitish kumar इस मीटिंग में अंदर खाने क्या फैसला ले चुके हैं, ये खबर बाहर निकल के तो नहीं आया, लेकिन जमा खान ने इतना बताया कि Nitish kumar बहुत चिंतित है, Nitish kumar परेशान है और इस बिल से Nitish kumar बहुत असहज भी है। अब Nitish kumar क्या फैसला लेते हैं, क्या Nitish kumar JDU के दोफार होने से बचा पाते हैं या नहीं बचाते हैं, या जो लिस्ट हमने आपको बताई उस लिस्ट में अगला नाम Nitish kumar का आ जाएगा, ये देखना दिलचस्प होगा। तो नीतीश के फैसले का इंतजार हमें भी है, आपको भी है। जो कुछ निकल के आएगा आपको सबसे पहले अपडेट देंगे। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, मिलता है वीडियो अपने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।